हम अपने जीवन में उम्र के कई सारे पड़ावों को पार करते हैं और उन में से बुढ़ापा ऐसा पड़ाव है जो किसी को पसंद नहीं आता हर आदमी चाहता है कि वो बुढ़ा न दिखे उसकी उम्र पता ही न चले कि क्या है और खास तरपर कम उम्र में बुढ़ा होना दिखना ज्यादा उम्र का दिखना तो किसी को भी पसंद नहीं है हम इसी पर चार्चा करेंगे पर आपसे एक रिक्वेस्ट है यदि आप मेरे चैनल पढ़ना है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले तो बुढ़ापा किसी को भी पसंद नहीं होता है पर यह सचाई है कि बुढ़ा हर इनसान होता है और होना इसे एक्सेप्ट करना बहुत जरूरी है क्योंकि यह भी एक खुबसूरत पढ़ाव है जीवन का पर फिर भी हम जब तक कोशिस करें कि हम ज़्यादा उमर के ना दिखें और कम उमर में तो बिल्कुल भी ना दिखें कि हमारी एज हमारी उमर से ज़्यादा लग रही है और अगर उमर हो भी गई है तो भी अगर हम कम एज के दिखते हैं तो वो हमारे लिए बड़ी खुसी कभी से होता है पर कुछ चीजे हैं जिनका अगर हम ध्यान रखते हैं तो हम हमारी उम्र जो है जितनी हैं उससे कम दिखाई देती है और वो चीजे हैं अपने स्वास्त का ध्यान देना सबसे बड़ी बात तो पहला तो यह है कि आप टेंसन तनाओ लेकर के हम किसी भी समस्या को हल नहीं कर सकते हैं तनाओ केवाल हमको बिमारियों का सिकार बनाता है किसी भी समस्या को दूर करने के लिए उसके हल को खोजना पड़ता है टेंसन लेने से कुछ भी नहीं होता इसलिए तनाओ से दूर रहें धेर सारा पानी पीएं और जो खाने की हैविट होती है, जैसे कि हमको जंक फूट नहीं खाना है, घर का सादा खाना खाईए, और सलाद फल, इन चीजों का प्रयोग अपने खाने में ज़्यादा करिए, पानी धेर सारा पीजिए, और सबसे प्रमुखवा, परियाप्त नींद लेना, समय पर सोना, समय स अगर लेट नाइट भी आप सोते हैं, तो भी नींद आपकी पूरी होनी चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमको नीद आ रही है, और हमने जबरस्ती हम उठे हैं, अगर नीद खुल गई है अपने आप तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर हमको नीद आ रही है, फिर भी हम नीद को ब्रेक करते हैं, हम अपनी नीद को अधूरा छोड़ते हैं, तो वो चीज फिर हमारे चेहरे पर जुर्रियां बन करके उभरने लगती है, इसलिए दो तीन चीजे तो बहुत ज्यादा, हमारी नीद, हमारा खान पान और टेंसन, ये चीज आपको बिल्कुल भी नह खान पान का ख्याल रखना है, परियाप्त नीद लेना है, ये बहुत जरूरी है, और अपने चेहरे पर लगाने के लिए, केमिकल वाली चीजों का उप्योग करें, घर की चीजे ज्यादा उप्योग करें, जैसे कि आप बेसन और हल्दी लगा लिए, मलाई इडाल करके, य फेसियल और ब्लीच और इनका उप्योग कम करें, बाहर की चीजों का उप्योग कम करें, चाहे चेहरे के लिए हो या खान पान के लिए हो, जब आप निचुरल डाइट लेंगे, घर की चीजें चेहरे पर लगाएंगे, उससे अपने चेहरे की सफाई रखेंगे, तो आपके चेहरे से आपकी उम्र का अंदाजा नहीं लगा पाएंगे लोग, तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक करिएगा चैनल पर नायव, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा, अब मिलेगे नेक्स वीडियों, तब तक के लिए बाबाई